नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सबका DAILY NIFTY ANALYSIS पर। मेरा नाम है चिराग और मेरे सभी फॉलोअर्स जो है उनको पता है मैं पिछले कुछ टाइम से रेगुलरली वीडियोस अपलोड नहीं कर पा रहा हूँ और ऐसा मार्च तक भी चल सकता है। बीच-बीच में मैं कोशिश करूँगा कि अगर टाइम मिलता है तो मैं वहाँ पे आपको अपडेट दूँ, राइट। लेकिन फर्स्ट मार्च से फिर से रेगुलरली जो है वो वीडियोस आने शुरू हो जाएंगे। तब तक जो है जब भी भी मुझे टाइम मिलता है मैं वीडियोस अपलोड करने की कोशिश करूँगा, राइट। अभी आज के वीडियो में अगर हम देखें Nifty के टू ओवर चार्ट से हम शुरू करेंगे। हमने अब तक देखा है कि ये वन टू थ्री फोर और यहाँ पे फिफ्थ कंप्लीट होने के बाद इसको हम ए मान रहे थे और ये जो है एक डबल जिगजैग करेक्शन बी होने के बाद हम वेव सी का डिक्लाइन एक्सपेक्ट कर रहे थे, राइट। लेकिन यहाँ पे बहुत ही ज़्यादा टाइम स्पेंड किया। जनरली वेव सी जो है वो शार्प एंड स्टीप होता है। यहाँ पे टाइम स्पेंड करने के बाद ये करेक्टिव पैटर्न लगा और यहाँ से फिर से ये बाउंस भी कर रहा है, राइट। ऑलमोस्ट ये हाई के करीब पहुँच चुका है। तो अब यहाँ पे हम क्या कर सकते हैं, चेंजेस क्या हो सकता है? हो सकता है कि ये जो है करेक्टिव मूव हम मान रहे थे वो ऐसा नहीं है और ये थ्री और फोर जो है यहाँ पे नहीं बल्कि ये थ्री है और ये फोर है। अगर ऐसा है तो फिर यहाँ पे थ्री है और ये फोर है, तो ये जो रिट्रेसमेंट है, ये रिट्रेसमेंट ये हमने यहाँ से लो से निकाला है, राइट। ये इम्पल्स को कंप्लीट मान के हमने लो से रिट्रेसमेंट निकाला है। अगर उस रिट्रेसमेंट को हम यहाँ पे शिफ्ट कर दे यहाँ से, राइट, इस पॉइंट से, क्योंकि अगर ये थ्री है तो फिर फोर के लिए हम रिट्रेसमेंट निकालते हैं twenty three to thirty eight percent, तो ऐसा करते हैं तो एग्जैक्टली ये थर्टी एट परसेंट से ही बाउंस किया है। तो वाकई में अगर ये थ्री है, यहाँ पे अगर हम शिफ्ट कर दे इस थ्री को यहाँ पे और ये फोर है, राइट, तो फिर फिफ्थ का प्रोजेक्शन हम यहाँ से निकाले ज़ीरो से लेके थ्री और यहाँ से अगर हम प्रोजेक्शन निकाले तो ये थर्टी एट परसेंट मिनिमम प्रोजेक्शन आ रहा है। तो इस काउंटिंग के हिसाब से यहाँ से जो बाउंस है twenty one thousand one thirty seven से वो वेव फाइव का होना चाहिए और ये मिनिमम प्रोजेक्शन अचीव करना चाहिए, राइट। अब अगर सेम टाइम पे अगर मैं बैंक Nifty देखता हूँ तो बैंक Nifty में हमने देखा था कि यहाँ से एक इम्पल्सिव डिक्लाइन है और ये एबीसी होने के बाद फिर ये ए और वन बी और टू बन गया और सी और थ्री के अंदर ये वन और यहाँ पे टू इसके आसपास कंप्लीट होने के बाद सिक्सटी वन परसेंट के आसपास कंप्लीट होने के बाद वेव सी का डिक्लाइन हमें देखने को मिल सकता है, राइट। लेकिन यहाँ से ये बाउंस किया है, हालांकि क्लोजिंग 61% के आसपास ही दिया है। अगर यहाँ से हमने बात की थी कि अगर इसके ऊपर ट्रेड करता है, सस्टेन करता है, तो फिर इस रेंज में ये जा सकता है। ये किस लॉजिक के बेस पे था? ये एक ए बी सी डिक्लाइन, फिर यहाँ पे आ, ये एक्स, राइट, ये हो गया डब्ल्यू, ये हो गया एक्स और यहाँ पे ये वाई। इस तरीके से यहाँ पे बी और टू नहीं बल्कि बी और टू यहाँ पे कंप्लीट ये कर सकता है, राइट। ये ए और वन और फिर ये डब्ल्यू एक्स वाई, यहाँ पे बी और टू और फिर सी और थ्री का डिक्लाइन जो है वो स्टार्ट हो सकता है। ये हमने टेलीग्राम चैनल पे ऑलरेडी शेयर किया हुआ था। इसके ऊपर ट्रेड करता है तो इस रेंज में फिर से ये जा सकता है, राइट। तो बैंक Nifty को अगर हम देखें तो प्रेजेंट लेवल से या तो फिर अगर यहाँ इसके ऊपर सस्टेन करता है तो इस रेंज में अभी भी एक करेक्टिव बाउंस ही हमें लग रहा है, राइट। और इस रेंज में से ही हम डिक्लाइन एक्सपेक्ट कर रहे हैं। तो हमें क्या करना है, Nifty में उतनी क्लैरिटी नहीं आ रही है काउंटिंग में, जो बाउंस हुआ है वो काउंटिंग को कैसे मैच करे वो समझ में नहीं आ रहा है, राइट। यहाँ पे हमने कोशिश तो की, राइट। ये सारा रीजनिंग है। ये जैसा मैंने आपको समझाया कि यहाँ पे थ्री और फोर था, मैंने उसको यहाँ पे शिफ्ट कर दिया, ये रीजनिंग का ही एक पार्ट है। इसका मतलब ये नहीं कि ये काउंटिंग हो सकते हैं, ये पॉसिबिलिटी है, ऐसी कोई बात ही नहीं है, राइट। रीजनिंग करके हमें पता चल सकता है कि अगर ऐसा करते हैं तो उसके हिसाब से ये काउंटिंग सही जा रहा है कि नहीं जा रहा है। मान लीजिए कि अगर यहाँ पे थ्री और फोर के बाद ये बाउंस अगर हमें इम्पल्सिव लगता और इम्पल्सिव में भी ऐसा इंडिकेशन होता कि फिफ्थ जो है वो कंटिन्यूएशन में है और इसके ऊपर जा सकता है, इस तरीके के कोई काउंटिंग बनते तो इस काउंटिंग में कॉन्फिडेंस आ जाता, राइट। अब उसी के हिसाब से बैंक Nifty में अगर हम देखें तो इस काउंटिंग में हमें कंपेयर टू Nifty थोड़ा कॉन्फिडेंस ज़्यादा है, राइट। तो हम क्या करेंगे, इस रेंज में ये जैसे ही आता है हम यहाँ से रिट्रेसमेंट निकालेंगे 23 टू 38 परसेंट, क्योंकि ये थ्री वेव मूव हो गया तो ये जो थर्ड मूव है उसका 38 परसेंट जब भी ये ब्रेक करता है इसका मतलब ये करेक्टिव बाउंस हो सकता है। और उसके बाद करेक्टिव बाउंस में हम यहाँ से एक अच्छा डिक्लाइन जो है वो कैप्चर कर सकते हैं। यहाँ पे हमें थोड़ा सा कंफर्मेशन का वेट करना पड़ेगा। अगर यहाँ पे इस रेंज में आने के बाद भी अगर हम ट्रेड लेते हैं तो ले सकते हैं, लेकिन वहाँ पे हमें रिस्क मैनेजमेंट, पोजीशन साइजिंग वहाँ पे थोड़ा फोकस करना होगा। उसके हिसाब से यहाँ इस रेंज में भी ट्रेड ले सकते हैं। स्टॉप लॉस कितना हो सकता है, आपकी कैपेसिटी कितनी है लॉस करने की, वो भी आपको यहाँ पे देखना होगा, राइट। तो मैं अभी के लिए बैंक Nifty पे फोकस करूंगा और इस रेंज में शॉर्ट का प्लान करूंगा, राइट।
फर्स्ट मार्च तक शेड्यूल थोड़ा बिजी है, तो वहाँ फर्स्ट मार्च तक आपको हो सकता है कि वीडियोस जो है रेगुलरली ना मिले। फर्स्ट मार्च के बाद आपको रेगुलरली वीडियोस मिलना शुरू हो जाएंगे, राइट। तो उसके लिए आपको थोड़ा सा एडजस्टमेंट करना होगा। टेलीग्राम चैनल पे हो सके उतना मैं अपडेट देने की कोशिश करूंगा लाइव मार्केट में, राइट। हो सके तो मोबाइल से भी मैं अपडेट देने की कोशिश करूंगा। फ्रेंड्स, वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया, धन्यवाद।